ये मजबूरी है मेरे देश के सिपाही पत्थर जो खा रहे, कैसी ये मजबूरी है, कैसी ये मजबूरी है।
इसका समाधान इन पे कार्रवाई जरूरी है,
समाधान क्या है, कार्रवाई जरूरी है, इन पे कार्रवाई जरूरी है। मेरे देश के सिपाही पत्थर जो खा रहे, कैसी ये मजबूरी है, कैसी ये मजबूरी है।
आखिर कब तक
तक राजनीति होगी,
आखिर इसका समाधान
समाधान क्या है,
आ, मेरे देश के सिपाही पत्थर जो खा रहे।
की नजर में।
बहुत बहुत खूब, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे लिए बजाने के लिए, हमारे साथ मुद्दा शेयर करने के लिए। Thank you so much, thank you so much. और हम एक बार फिर कैनॉट प्लेस में मौजूद और आपसे बीच बीच में गुजारिश करते रहेंगे। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। जनता तैयार, जनता का मुद्दा तैयार और साथ में हमारा आपका वो मुद्दा जिसको लेकर हम निकले हैं आज, वो मुद्दा मुद्दा जो मुट्ठी वाला है वो ये कि पत्थरबाज कश्मीर के मासूम हैं। जी हाँ, ये मुद्दा इसलिए क्योंकि फारूक अब्दुल्ला साहब ये कहते हैं कि वो मासूम है। मैं पूछता हूं, क्या ये राजनीति है? क्या ये बात जो है, जो वो एक हिस्सा ये है कि वो भटके हुए लोग हैं, उनको मुख्य धारा में लाना है, एक बात ये। और कुछ लोग तो ये कहते हैं कि ना ना, पत्थरबाज आखिर आते क्यों हैं और पत्थरबाज वही वही पत्थरबाज आखिर क्यों दिखते हैं। सवाल ये, तमाम सारे मुद्दे, लेकिन इस बीच में जनता का भी मुद्दा बड़ा कि आखिर जनता क्या सोचती है, जनता की क्या बात है और जनता के लिए सबसे बड़ा मुद्दा क्या है इस वक्त। जी हाँ, रोज सुबह एक बात होती है और आज भी जो मुझे कुछ लोगों ने एस एम एस किया, जो बात कही, उसमें रीवा के एक महेश्वरी भाई कहते हैं कि साहब सबसे बड़ी मुश्किल यह है कि जब से जी एस टी आया है उसके बावजूद भी लोग कालाबाजारी से या माल को भेजने में या टैक्स छुपाने में बाज नहीं आ रहे। एक हजार रुपए के कार्टून वो ऐसे ही भेज देते हैं, यानी गत्ता, और उसमें टैक्स छुपाते हैं। जी महेश्वरी साहब, धरपकड़ होनी चाहिए, धरपकड़ हो और इसके साथ साथ जी एस टी को लेकर जो कड़ाई है वो भी दिखाई पड़े और तमाम सारी जो उलझने जी एस टी को लेकर हैं वो दूर हो। लेकिन हाँ, जो जनता यहाँ पे मौजूद है उससे बात करेंगे, उससे उसका क्या मुद्दा है जानना बेहद जरूरी। साहब, क्या नाम है आपका?
हिमांशु सिंह।
हिमांशु जी, कहाँ के रहने वाले हैं आप?
मैं उत्तर प्रदेश से हूँ, जौनपुर से।
उत्तर प्रदेश में कहाँ से? जौनपुर से। तो दिल्ली में रहते हैं।
जी जी, दिल्ली में रहता हूँ।
तो आपको क्या लगता है कि सबसे बड़ा मुद्दा कौन सा है जिस पर बातचीत करनी चाहिए मुझे, अगर आज बात करनी होती तो?
अगर आज देखा जाए सबसे बड़ा मुद्दा तो शिक्षा मित्रों का है उत्तर प्रदेश से, क्योंकि एक लाख सत्तर हजार घरों को बेघर कर दिया गया है।
हाँ,
सबसे बड़ा मुद्दा वो आज है। उत्तर सरकार को उस पर जल्द से जल्द कार्रवाई करनी चाहिए।
सरकार को उस पर बात करनी चाहिए। एक लाख सत्तर हजार जो शिक्षक हैं वो पैदल हो गए,
पैदल हो गए, उनके घर बेघर हो गए हैं, वो आज कहाँ जाए?
तो उत्तर प्रदेश के शिक्षा मित्रों की नौकरी को लेकर बड़ा सवाल, मैंने एक बार इस पर बात की है, लेकिन कोशिश करेंगे कि एक बार फिर आपके पास आने के लिए। शुक्रिया जो आपने बताया। आपका नाम साहब?
मेरा नाम अमरदीप श्रीवास्तव,
अमरदीप श्रीवास्तव। आप कहाँ के रहने वाले हैं साहब?
समस्तीपुर बिहार से।
समस्तीपुर बिहार से। आपको क्या लगता है सबसे बड़ा मुद्दा कौन सा होना चाहिए?
सर सबसे बड़ा मुद्दा तो ये है कि आज के पाँच साल पहले उसी कश्मीर में वो पत्थरबाज नहीं थे, लेकिन आज वो एकाएक कैसे आ गए?
हाँ हाँ तो सबसे
सेम सेम सिचुएशन है, वही लोग थे, वही वही लोग वहाँ पे थे, लेकिन वही लोग वहाँ पे रहते थे और आज वही पत्थरबाज कैसे हो गए? ये क्या ये ब्रेन वॉश किया गया या फिर उनको किस तरह मोटिवेट किया गया उन चीज़ों के लिए?
तो आपके हिसाब से, श्रीवास्तव जी के हिसाब से बड़ा मुद्दा इस वक्त आज का जिसमें मुझे बात करनी चाहिए वो पत्थरबाजों के ऊपर ही है।
सबसे बड़ा मुद्दा ये
जी आपका ये कहना है। जी और भाई घूमने आए थे या कोई बातचीत है? कोई नहीं, तमाशा देखना है तो ठीक है, तुम तमाशा देखो, बातचीत के मुद्दे को मैं जोड़ता रहूंगा। जी जनाब, आपका नाम?
अरविंद।
अरविंद जी, आप कहाँ के रहने वाले हैं?
पटना।
पटना के। तो आपके हिसाब से आज बड़ा मुद्दा कौन होना चाहिए? प्याज, टमाटर, महंगाई या कश्मीर, या फिर आपको और क्या लगता है?
राष्ट्रद्रोह सबसे बड़ा मुद्दा है। राष्ट्रद्रोह से कोई समझौता नहीं होना चाहिए, दल कोई भी हो। और जो संगठन धर्मनिरपेक्षता के नाम पर राष्ट्रद्रोहियों को प्रश्रय देने का काम करते हैं, उन्हें इस चीज़ से कदम वापस लेना चाहिए। ये राष्ट्र का, आवाम का ये संदेश है।
जी इनका कहना है कि राष्ट्रद्रोह जो कर रहे हैं वो सबसे बड़ा मुद्दा है और उसके लिए कोई और कोई माफी नहीं होनी चाहिए। क्या नाम है भैया तुम्हारा?
रवि।
रवि। कहाँ से?
आगरा।
आगरा से। अच्छा बताओ बस, अरे बोलो यार, मुद्दा बताओ कौन सा, क्या तुम्हारे लिए?
मोदी है बस, और कोई नहीं है।
मोदी है बस यही है, इसके अलावा कुछ है क्या है यार? तुम तो गजब के इंसान हो। तुम कह रहे हो मोदी है बस वही है, वही सबसे बड़ा मुद्दा, बस उसके आगे कुछ नहीं ना पीछे कुछ, मोदी जी। तो बोलो यार फिर कुछ।
उनने जो कुछ भी करा वो गलत करा है।
आ? अरे हम तो सोच रहे थे तुम कुछ, उनने जो किया गलत किया। अच्छा कैसे?
वैसे ही।
वैसे ही। अच्छा अच्छा ठीक है भाई, तुम ज्यादा ना बोलो तुम, ठीक है, तो जब मन आए तब बोलना। क्या नाम है आपका साहब?
रवि।
रवि। बताइए आपका मुद्दा सबसे बड़ा कौन सा लगता है जो हमको बातचीत करनी चाहिए, जिसमें मुझे राय जानने का हक है या राय यहाँ रखने का हक है आपको?
कश्मीर का मुद्दा,
कश्मीर का मुद्दा, कश्मीर के मुद्दे में आप क्या सोचते हैं सबसे बड़ा बात?
जो सेना के ऊपर अत्याचार हो रहे हैं, उस पर पत्थरबाजी हो रही है और फिर वो कोई एक्शन नहीं ले पा रहे हैं।
हाँ,
हाथ बंधे हुए हैं उनके, उन हाथों को खोलो उनके आगे।
तो सेना के हाथ खोलने चाहिए, सेना को और खुली छूट देने चाहिए, पत्थरबाजों को सजा होनी चाहिए, देशद्रोह बड़ा मुद्दा, लगता कश्मीर एक बड़ा मुद्दा।
जी।
जी बाबूजी, आप उधर झुरमुट में खड़े हो गए।
जी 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 हाँ, मुद्दा जो सबसे पहला, अभी तो अपने आसपास देखिए आप, जो रेहड़ी पटरी वालों को हटाया गया है उसके लिए क्या व्यवस्था की गई है, कितनी रोजगार गई हुई है, कितने लोग बेरोजगार हुए हैं, ये मुद्दा भी होनी चाहिए।
जी जी
आप देखेंगे अभी एक अंधा व्यक्ति खड़ा था वहाँ पे, उसका सामान फेंक दिया गया, उसका सामान लेके चला गया।
तो उसकी रोजी रोटी तो वहीं से चलती है।
हम्म
अब क्या होगा उसका, वो कैसे अपने अपने परिवार का?
तो रेड़ी रेड़ी पटरी वालों का रोजगार का सबसे बड़ा मुद्दा जिस पर बातचीत होनी चाहिए। अगर मैं पूछूं आपका नाम?
अमित।
अमित। अमित के हिसाब से अगर बातचीत आज होनी चाहिए थी इस फुटपाथ पर तो रोजी रोजगार की और बढ़ते हुए साधन कैसे बढ़ाए जाएं, साधन इस पर होनी चाहिए थी, ना कि कश्मीर पर बात होनी चाहिए थी। लेकिन ठीक है, जनता की ये बात है और जनता की बात, जनता के मुद्दे रखने का हक जनता को। जी, आपका नाम?
वसीम अहमद,
वसीम साहब, कहाँ के बाशिंदे हैं, कहाँ के रहने वाले हैं?
दिल्ली।
दिल्ली के। वाह वाह साहब, क्या बात है। तो मुझे बताइए, आपके हिसाब से कौन सा मुद्दा सबसे बड़ा मुद्दा जिसको रखा जाना चाहिए?
बी जे पी की दोगली नीतियां आप करें तो रासलीला और कोई और करते तो कैरेक्टर ढीला।
हाँ, क्या बात है, क्या बात है। बड़ा इंतजार में थे मेरे पास कि ये आए तो एक बार बस, ये आज आए एक बार बस हम अपनी बात कर लें। क्या बात है साहब। तो कहाँ दिल्ली में कहाँ से रहने वाले हैं?
दिल्ली यही जमुना पार से रहना।
जमुना पार से। आपका नाम साहब?
गौरव चौहान। गौरव चौहान,
गौरव चौहान साहब। तो आपको क्या लगता है कौन सा मुद्दा सबसे बड़ा मुद्दा?
जो भाई ने बोला।
जो भाई ने बोला वही सही। अच्छा, वही मुद्दा। जी,
कृपाल सिंह है, सोनीपत से।
सोनीपत से आगे आइए, उतनी दूर क्यों खड़े हैं? तो बताइए साहब, क्या मुद्दा जनता का सबसे बड़ा मुद्दा?
आतंकवाद का।
आतंकवाद का सबसे बड़ा मुद्दा। आतंकवाद खत्म होना चाहिए, आतंकवाद से परेशान, और आप सोचते हैं इसको कैसे और क्या सरकार की नीति होनी चाहिए?
जो उनके साथ खिलाफ मिल जाता है उनको सीधा गोली मारनी चाहिए।
जो उनके साथ मिल जाते हैं उनको गोली मार देनी चाहिए।
नहीं नहीं, जो उनके सबूत मिल जाते हैं उनके तो सीधा गोली मारो।
हाँ हाँ, गोली मार देनी चाहिए। तो आपके हिसाब से पत्थरबाजों को गोली मार देनी चाहिए, कोई रियायत नहीं, कोई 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 उसमें कोई मुरव्वत नहीं।
बिल्कुल। ना कोई रियायत नहीं।
क्या नाम बताया भाई?
कृपाल सिंह, सोनीपत से।
कृपाल सिंह। कहाँ से? हाँ गुरु, हरियाणा के आदमी लगते भी हो तुम। हाँ जी, मैं आ रहा हूं, अब आप तो इंतजार करना पड़ेगा, आगे निकल गया। बोले साहब, जो लोग पत्थरबाज हैं उनको गोली मार देनी चाहिए, मुरव्वत नहीं करनी चाहिए किसी तरह की, क्योंकि जो आतंकवाद का साथ देते हैं वही सबसे बड़ा मुद्दा है और बात होनी चाहिए, कश्मीर में बात होनी चाहिए इस वक्त। और ये कहते हैं कि गोली मार देनी चाहिए जो लोग आतंकवादियों के साथ हैं, और जब आतंकवादी आते हैं तो वही वही पत्थरबाज क्यों दिखाई देते? जी हाँ, आ गए आप।
नमस्कार नमस्कार भाइयों बहनों, मुझे लगता है आज का सबसे बड़ा मुद्दा एजुकेशन और डेवलपमेंट है, क्योंकि जब एजु, लोग एजुकेटेड होंगे, अवेयर होंगे अपने राइट्स के लिए और जो देश में हो रहा है उसके लिए अवेयर होंगे।
जी हाँ जी,
अभी तक क्या और राजनीति में जो जो कम पढ़े लिखे लोग या अनपढ़ लोग हैं उनको बरगलाया जाता है, उनको बरगला के उनको वोट बैंक के रूप में तैयार किया जाता है। और मैं सोचता हूँ जब अवेयर होंगे अपने देश के लिए और सबके लिए, तो ये हिंदू मुसलमान के मुद्दे हट जाएंगे और नया भारत नजर आएगा और आतंकवाद भी खत्म होगा।
बहुत अच्छी बात। और एक नया भारत नजर आएगा। क्या बात है। क्या नाम है आपका?
राजेंद्र गुप्ता।
राजेंद्र गुप्ता जी। बहुत सुलझी और बहुत नपी तुली बात करी राजेंद्र गुप्ता जी ने। राजेंद्र गुप्ता जी ने कहा कि जब तालीम होगी सबके पास, यानी पढ़ाई लिखाई होगी सबके पास, तो तमाम सारी चीजें जो हैं हक की, हुकूक की, वो लोगों को मिलेंगी, और साथ साथ ये जो आतंकवाद है उस पर भी लगाम। मैं आपकी बात से सहमत हूं।
राजन साहब, मैं आपकी बात से सौ फीसदी सहमत हूं और इस बात में कोई दो राय नहीं। क्या नाम है बाबू?
विनोद पांडे।
विनोद जी, कहाँ के रहने वाले हैं आप?
मैं दिल्ली का ही रहने वाला हूँ।
रहने दिल्ली के रहने वाले हैं। आपके हिसाब से कौन सा मुद्दा सबसे बड़ा मुद्दा? जी
अभी करंट में इंडिया कंट्री में सबसे बड़ा मुद्दा जी एस टी का चल रहा है, जिस पे इफेक्ट पड़ा है पूरे बिजनेस पे।
जी जी
हम लोग अगर बात करें सदर मार्केट की, चांदनी चौक की, वहाँ पे मतलब अब मोस्टली हम लोग बिजनेस जो करते थे टैक्स पे नहीं करते थे।
हाँ,
अब रिसेंटली वो उन लोगों को टैक्स भी पे करना पड़ेगा। इसमें थोड़ा सा इफेक्ट तो आया है बिजनेस पे, लेकिन आने के लिए फ्यूचर के लिए इंडिया के लिए बहुत ही मतलब ये बेनिफिट बेनिफिशियल रहेगा।
अच्छा, तो भाई टैक्स तो देना ही चाहिए, क्यों साहब?
हाँ, ऑब्वियसली ऑब्वियसली
टैक्स अगर आप टैक्स नहीं देंगे, हम टैक्स नहीं देंगे, तो ऐसे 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 जैसे लोग जो यहाँ पे बैठे हैं।
मैं मैं एम्प्लॉय हूँ मैं एम्प्लॉय हूँ मैं टैक्स पे करता हूँ, बट जो बिजनेसमैन है, व्यापारी हैं, जो टैक्स नहीं पे करते हैं, उनसे मेरा निरोध है और रिक्वेस्ट करता हूँ उनसे कि अपना प्रॉपर एक टैक्स पे पे किया करें, और जैसे इंडिया को डेवलपमेंट करने के लिए, जैसे इन भाइयों के लिए सपोर्ट मिलेगा उन चीज़ों के लिए।
हाँ हाँ हाँ, बहुत अच्छी बात है पांडे जी, आपने बहुत बढ़िया बात कही और मैं आपकी बात से बिल्कुल सौ फीसदी सहमत कि अगर टैक्स दिया जाएगा, व्यापारी भाई टैक्स देंगे, हम सारे लोग टैक्स के दायरे में आएंगे, तो ऐसे बहुत सारे लोग जो हैं तरक्की के रास्ते पर, अमन के रास्ते पर नजर आएंगे। क्या नाम है बाबू?
विक्रांत।
अब बातचीत हम अपनी शुरू कर लें, हैं?
बिल्कुल हाँ बिल्कुल।
बहुत हो गई बात जनता की। तो जनाब अब मुद्दे पे लौटते हैं। जो मुट्ठी का मुद्दा वो ये कि जो पत्थरबाज हैं वो बड़े मासूम हैं। क्यों मुस्कुराते हो मेरी बात पे भाई? ये बात फारूक अब्दुल्ला साहब कहते हैं और वो कहते हैं, वो फरमाते हैं कि आम नागरिकों को मारोगे तो बाजार तो बंद होगा ही, आखिर कब तक आम नागरिकों को मारोगे? यानी कौन? सरकार कह रही है या पुलिस आ, सेना के लिए वो कह रहे हैं। और उसके बाद उन बच्चों यानी पत्थरबाजों को क्यों मार रहे हो? आज एक बच्चे को मार दिया, कल दूसरे को मारोगे, कब तक बच्चों को मारते रहोगे? ये फारूक अब्दुल्ला साहब कहते हैं। आज इसी पर हमारी बातचीत का पूरा रुख, और हमारे साथ जो हमारे मेहमान यहाँ पर मौजूद हैं उनसे मैं आपका तारुफ करा दें। हमारे साथ आरती मेहरा जी बी जे पी का पक्ष रखने के लिए मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आरती जी आज हमारे साथ फुटपाथ पर शरीक होने के लिए। हमारे साथ शहजाद पूनावाला साहब मौजूद हैं, सामाजिक कार्यकर्ता, बहुत अच्छा बोलते हैं और आज उम्मीद है कि बहुत बढ़िया बोलेंगे और भी। बहुत बहुत शुक्रिया शहजाद हमारे साथ शरीक होने के लिए। हमारे साथ कमल हक साहब मौजूद हैं पनून कश्मीर से, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ आने के लिए। आज पनून कश्मीर की आवाज भी और बात भी हम सुनेंगे। हमारे साथ अंसार रजा चेयरमैन गरीब नवाज फाउंडेशन के मौजूद हैं, बहुत बहुत शुक्रिया अंसार रजा साहब, बहुत दिनों के बाद आपसे मुलाकात हो रही है फुटपाथ पर, बहुत बहुत शुक्रिया आप आए हैं हमारे साथ। और हमारे साथ अरुण गुप्ता जी मौजूद हैं, इंडो तिब्बतन परिषद के, जो कि मैत्री परिषद है, उसके यहाँ पर बात रखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया अरुण गुप्ता जी हमारे साथ। और जनता, प्यारी जनता चारों तरफ मौजूद है। बातचीत के रुख को शुरू करें और मैं जानना चाहता हूं कि जो पत्थरबाज हैं भाई जनता, पत्थरबाज जो है वो मासूम है या नहीं?
हैं?
मासूम नहीं है,
मासूम नहीं है? ये बात तुम वहां पे लाल चौक में कह सकते हो?
बिल्कुल कह सकता हूँ, उनको नहीं डरूंगा।
डरोगे तो नहीं? अच्छा, अब हमसे पूछो कि आप पूछ सकते हो कि नहीं।
किससे?
हमसे पूछो, हाँ हमसे पूछो, हम लाल चौक में जाके यह सवाल पूछ सकते हैं या नहीं।
आप पूछ सकते हो।
मुझे मालूम है मेरे कश्मीर के भाई जरूर देख रहे होंगे ये सवाल और ये पूछना भी चाह रहे होंगे, एक बार तुम यहाँ आके भी पूछो। यकीनन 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 मैं जानता हूं सारे कश्मीर को लेकर यह सवाल नहीं कहा जा सकता, लेकिन चंद वो लोग जो पत्थरबाज हैं, सवाल उन्हीं को लेकर, और यहाँ भी बहुत सारे ऐसे लोग जो ये बात रखना चाहेंगे। साहब आपको क्या लगता है पत्थरबाज जो हैं वो मासूम है?
नहीं,
नहीं है,
हैं?
कोई नहीं, नहीं मासूम है।
नहीं है, नहीं है, नहीं है।
हैं? नहीं है? क्यों नहीं है?
उनका ये काम थोड़ी है पत्थरबाजों का।
हाँ? हाँ?
यार रोजी रोजगार करे वो पत्थरबाजी मासूम नहीं है।
हाँ? हाँ?
अगर सेना पे जो देश की रक्षा कर रही है उसको कोई पत्थर से मारे और जो इनकाउंटर कर रही है, बिल्डिंग में घुस करके इनकाउंटर हो रहा है और वहां पे फिर उसको सेना को रोकने के लिए पत्थरबाजी करे, हाँ, तो ये कहाँ की कहाँ का ना क्या कहाँ की इंसानियत है?
हाँ? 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 कहाँ का न्याय है बताइए साहब?
इंसानियत कहाँ की है ये?
हाँ, इंसानियत कहाँ की है? ये बात सही है।
कहाँ गई कश्मीरियत, कहाँ गई इंसानियत?
कहाँ गई कश्मीरियत और कहाँ गई इंसानियत? सवाल बड़ा है। मैं आ रहा हूं आपके पास। क्या नाम है भाई तुम्हारा?
My name is Deepak Tripathi,
Deepak Tripathi. कहाँ के रहने वाले हैं दीपक?
मैं गोरखपुर का रहने वाला हूँ।
गोरखपुर। गोरखपुर के रहने वाले हैं भाई, क्या बात है। मैं आ रहा हूँ भाई साहब इधर आ रहा हूँ, पर जो सवाल सबसे पहले रखा जाना चाहिए, पनून कश्मीर के कमल हक साहब मौजूद है, मैं खड़ा करना चाहूंगा। कमल हक साहब, फारूक अब्दुल्ला साहब कहते हैं, खड़ा करना चाहूंगा, वो कहते हैं कि मासूम है पत्थरबाज,
सबसे पहले फारूक अब्दुल्ला जी, जिनका कि राजनीतिक करियर करीब करीब चालीस साल से ज़्यादा है, उसकी इस विकृत सोच पे मैं समझ नहीं पा रहा हूँ मैं हंसूँ या उस पर ताजुब करूँ कि एक ऐसे लोगों का समर्थन करते हैं कि जो कि खाली देश के दुश्मनों का साथ नहीं दे रहे हैं, लेकिन जो कि कश्मीरियों के दुश्मन हैं उन लोगों का साथ देते हैं जो कि कश्मीर में कश्मीर की बेटियों, कश्मीर के बहुओं पे साथ बेहुरमती करते हैं, उनके इज्जत पे दावा बोलते हैं, और ये लोग फारूक अब्दुल्ला साहब उनकी उनकी तरफदारी करते हैं।
तरफदारी करते हैं।
तो मैं समझता हूं कि ये शायद उनकी कोई राजनीतिक शायद मजबूरी रही होगी, वरना कोई भी सभ्य आदमी, कोई भी अच्छी सोच वाला आदमी उन पत्थरबाजों के समर्थन में कभी भी खड़ा नहीं हो सकता।
कोई भी अच्छी सोच वाला आदमी उन पत्थरबाजों के हक में नहीं खड़ा हो सकता। ठीक छह बजे हैं, यकीनन छह बजे मैं आपको एक बार फिर मुद्दा बता देता हूं आज ये कि क्या कश्मीर के bhaiya ji kahin ना आज इसी पे, क्या कश्मीर के पत्थरबाज मासूम हैं? अब थोड़ा सा वक्त तब्दील हुआ है, हम पंद्रह मिनट पहले आने लगे हैं, लेकिन बात तो दरअसल यही है कि पहले जनता की आवाज में आऊंगा। बड़े बेसब्रे हो रहे हैं आप, हैं?
कश्मीर का, मैं भी कश्मीर का ही हूँ।
कश्मीर के कहाँ के रहने वाले हैं?
बिल्कुल। मैं वहाँ क्या कहते हैं, हबा कदल,
हवा कदर के रहने वाले। अरे साहब बड़ा गजब इलाका है, बहुत सुंदर है। आपका क्या नाम है साहब?
राजकुमार कौल।
राजकुमार कौल साहब। तो आपको क्या लगता है पत्थरबाज मासूम है?
मासूम नहीं है ये। अब मैं क्या क्या बताऊँ, कश्मीर की हालत बड़ी ख़राब है। कश्मीर का बच्चा बच्चा उग्रवादी है, कोई बुरा माने या भला माने।
कोई नहीं चाहता कि वहाँ का हिंदू, यहाँ का कश्मीर का हिंदू वहाँ जाए, कोई नहीं चाहता। वो स्पष्ट कहते हैं तुम आओ यहाँ बैठो, एज ए टूरिस्ट आओ, खाओ पियो मौज करो और फिर अपना वापस जाओ। हम टूरिस्ट हैं, मैं कश्मीर का हूँ लेकिन टूरिस्ट हूँ उनकी नज़रों में। वो कहते हैं तुम टूरिस्ट हो, आओ खाओ पियो और जाओ, यहाँ रहने नहीं देंगे आपको, किसी हालत में यहाँ नहीं रहने देंगे। ये सोचना भी मत कि हम अपने घर वापस आ जाएंगे।
ये सोचना, ये कश्मीरी पंडित हैं, अबा कदर के रहने वाले, कह रहे हैं कि साहब ये सोचना भी यहाँ पर मुश्किल है कि मैं कश्मीरी, तो फिर कश्मीरियत कहाँ गई?
मैं कश्मीरी वो ख़त्म हो गई।
खत्म
हमारे बच्चे कहते हैं कश्मीर कैसा है, क्योंकि उन्होंने देखा नहीं है, वो जा नहीं सकते।
जी। तो इन हालात के लिए जिम्मेदार कौन?
हमारी सरकार, हमारी।
हमारी सरकार, हमारी सरकार, ये सवाल है। और मैं आपके पास आना चाहता हूं जनाब, पहले फारूक अब्दुल्ला साहब की बात पर मैं, उसके बाद मैं आगे बढ़ूंगा।
तो फारूक अब्दुल्ला साहब ने जो कहा है, देखिए मैं तो कांग्रेस से लेना देना है मेरा ताल्लुक, मैं फारूक अब्दुल्ला बात की हर बात से सहमत नहीं हूँ, पर हमारी मुख्यमंत्री साहिबा महबूबा मुफ्ती प्रदेश की मुख्यमंत्री है, वो हमारे बच्चे हैं। ये टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट है, उनका बयान मैं पढ़ रहा हूँ। वो हमारे बच्चे हैं, उनको दर्द है, वो दुख में है, तो हमें उनके साथ बातचीत करनी है। तो वो करे तो रासलीला, हम करे तो कैरेक्टर ढीला, ये बात नहीं होनी चाहिए। महबूबा मुफ्ती के वालिद साहब ने कहा कि पाकिस्तानी आतंकवादियों को धन्यवाद कि भारत में चुनाव हुए, उनके साथ मिलकर गठबंधन की सरकार किसने बनाई। महबूबा मुफ्ती की पार्टी कहती है अफजल गुरु शहीद है, उनके साथ गठबंधन में सरकार किसने बनाई। आतंकवादियों को और अलगाववादियों को सज्जाद लोन के फादर कौन थे, जो आर्मी वाले के मरने पर बिरयानी बांटते थे, उनके साथ मिलकर सरकार बनाई और सज्जाद लोन को मंत्री बनाया। तो मैं पूछना चाहता हूं कि मोदी जी, आप तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी के वंशज हैं, आपने इन लोगों के साथ सरकार क्यों बनाई है? जहां तक फारूक अब्दुल्ला की बात है, तो अगर पत्थरबाज गुनहगार है कश्मीर में, तो ये मध्य प्रदेश की तस्वीर है जहां पे पत्थरबाजी हो रही है। क्या इनको भी, और ये भाजपा के कार्यकर्ता सिक्योरिटी वालों को मार रहे हैं लखनऊ के बाहर, और ये है तस्वीर हमारे पास मध्य प्रदेश की भी पत्थरबाजी की। तो जो भी कायदा आप वहां पे कश्मीर में लागू करते हैं वही कायदा पूरे मुल्क में होना चाहिए, क्योंकि कश्मीर हमारे भारत से तो अलग नहीं है। तो मध्य प्रदेश के पत्थरबाज हो, कश्मीर के पत्थरबाज हो, सबके साथ एक पैमाना, चाहे वो पेलेट गन हो, चाहे वो कोई और चीज हो, आप इस्तेमाल कीजिए।
जी बहुत अच्छी बात, बहुत बहुत शुक्रिया शहजाद पूनावाला जो अपनी बात रखी उन्होंने। और अब मैं बीजेपी के पास आना चाहता हूं, तो क्या यार्ड स्टिक अलग अलग होगी कश्मीर में? Of course I am coming, मैं आ रहा हूं मेरे भाई, लेकिन बात पहले हो जानी चाहिए। हाँ जी, हाँ जी, हाँ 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 मैं मैं हाँ हाँ क्या क्या
जमीन आसमान का अंतर है। कश्मीर में तीन सौ सत्तर चलता है, वहां पे इतना ज्यादा हम लोग टैक्स पे करते हैं, उसको यूज किया जाता है, न कि मध्य प्रदेश में।
हाँ। हाँ
और वो जो मीडिया का दिखा रहे हैं, सोशल मीडिया का, हंड्रेड में हंड्रेड में नाइन्टी परसेंट फेक होता है आज के टाइम में।
हाँ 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 मैं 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 शहजाद आ रहा हूँ, शहजाद आ रहा हूँ, हाँ शहजाद, हाँ
सबसे बड़ा फर्क है, सबसे बड़ा फर्क है, सबसे बड़ा फर्क है कश्मीर में तीन सौ सत्तर लगा हुआ, वहां पे इतना ज्यादा टैक्स जाता है।
हाँ
अभिन्न अंग है। तो ये ये बात वहाँ के लोगों को समझना चाहिए कि हम हिंदुस्तानी हैं, ना कि कश्मीरी हैं, हिंदुस्तानी है। और आपको और आपको पता और आप और आपको पता होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए।
हाँ हाँ मैं आ रहा हूँ,
मोदी जी क्यों कहते हैं मैं गुजराती हूँ? मोदी जी क्यों कहते हैं कि छह करोड़ गुजराती की बात होनी चाहिए? मोदी जी कहे तो सही बात है। क्यों क्यों?
मैं मैं आ रहा हूँ, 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 जी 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 जी, मैं आपका सबका, हाँ जी, हाँ जी,
मोदी जी सवा सौ करोड़ का नेतृत्व कर रहे हैं और सवा सौ करोड़ की बात करते हैं, किसी स्टेट और किसी पर्टिकुलर कास्ट की नहीं करते हैं, वो सबको
कांग्रेस के लोगों ने जो अभी कहा कि कैसे इसके साथ सरकार बना ली पी डी पी के साथ, उनको अफसोस है कि वो पी डी पी के साथ क्यों नहीं सरकार बना पाए।
हाँ हाँ, वो लोग पी डी पी के साथ सरकार क्यों नहीं बना रही? शहजाद पूनावाला ने बात रखी। राजेंद्र जी धैर्य रखिएगा, धैर्य रखिएगा, मैं आऊंगा जी, मैं जरूरी बात में आऊंगा।
देखिए, ऐसा है कि कश्मीर कश्मीर भारत का मस्तिष्क है, हमारी आन बान और शान है। कश्मीर हमारे दिलों में बसता है। झेलम का तीर नहीं छोड़ेंगे, पुरखों की जागीर नहीं छोड़ेंगे, केसर की महकती क्यारी की कसम, मर जाएंगे मिट जाएंगे, कश्मीर नहीं छोड़ेंगे, कश्मीर नहीं छोड़ेंगे।
क्या बात है, आज तो आज तो बी जे पी के प्रवक्ता भी बड़े मूड में हैं। हम हम पूरी बात सुनेंगे।
Bhaiya ji kahin सुन लो, भैया जी कहीं, भैया जी कहीं सुन लो, भैया जी कहीं, भैया जी कहीं देखो, भैया जी कहीं, भैया जी सुन लो।
आ, बाजी भैया जी कहीं में आपका एक बार फिर स्वागत है। कभी कभी मैं सोचता हूँ आपके लिए वो जो ब्रेक का समय होता है उसको काट के रख लूं, बड़ा मजेदार होता है। आहा, उसमें इतनी बातें होती हैं कि सब की सब बताई नहीं जा सकती। लेकिन फिर भी यकीन मानिए ये लोकतंत्र है, फिर लोकतंत्र का मजा भी है और फिर ये फुटपाथ का जो तमाम सारे रंग हैं वो दिखते हैं इसमें। लेकिन जब मैं गया था तो मैंने बताया था कि आज का जो मुद्दा है वो ये कि फारूक अब्दुल्ला साहब कहते हैं कि जो कश्मीर के पत्थरबाज हैं, यानी वो लड़के जो पत्थरबाजी करते हैं वो मासूम हैं, और यही बात थी जिसका जवाब बी जे पी की प्रवक्ता दे रही थी। जी
देखिए, मोदी जी का बिल्कुल स्टैंड क्लियर है भारतीय जनता पार्टी का। उन्होंने हर फोरम पे, यूनाइटेड नेशन से लेके विश्व के हर जगह पे एक उठाया कि आतंकवाद से समझौता नहीं, हम सबको कलेक्टिवली यूनाइटेडली मिलके इसके खिलाफ लड़ना है। और वही स्टैंड आपको कश्मीर में दिखाई देता है। बुरहान वानी से लेके <coughs> आज अबू तक एक सौ उन्नीस आतंकवादियों का जो खात्मा किया गया है वो जारी रहेगा, लेकिन उसके साथ ही साथ वहाँ की जो हम सुरक्षा बल जो अपने हैं उनका हम गर्व महसूस करते हैं उन पे, उन्होंने एक बड़ी सफलता हासिल करी है।
और जो पत्थरबाजों के ऊपर जो बयान है
जो उन्होंने और पत्थरबाजों पे जो बयान है वो बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। इतने सीनियर नेता इस तरह की बात बोलते हैं। देखिए, पत्थरबाजों को बरगलाया जा रहा है, फोर्सेस और आ, सोशल और पॉलिटिकल लोग मिलके वहाँ के बुजुर्गों को समझा रहे हैं कि अपने बच्चों को, अपने परिवारों को संभालें, उन्हें बताएं राष्ट्र प्रथम है सबसे। अगर अगर कोई महत्वपूर्ण है, कश्मीर के लिए इतने बड़े बड़े पैकेज, जम्मू कश्मीर के लिए इतने बड़े बड़े पैकेज, वहाँ स्कूल जरूरी है, सड़कें जरूरी है। अभी इतनी बड़ी सुरंग नर, नरेंद्र मोदी जी उसका उद्घाटन करके आए हैं, तो आज वहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर स्ट्रक्चर की जरूरत है। इसलिए अगर कोई भी वहाँ पे प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से आतंकवादियों की मदद करेगा तो वो बख्शा नहीं जाएगा।
नहीं जाएगा। अंसार रजा साहब अभी अभी अंगड़ाई ली है, बस बोले अच्छा मौका तो आ ही गया, आप बोलेंगे तो बताइए साहब। हुजूर अली जी, मैं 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 आ रहा हूं मैं आ रहा हूं अंसार रजा साहब जी, तो क्यों ना उन्हें आतंकवादी का ही दर्जा दे दिया जाए, सवाल इन्होंने पूछा। और जो उनकी मददगार हैं वो आतंकवादी हैं, तो पत्थरबाज भी आतंकवादी हुए।
सबसे पहली बात तो मैं आपके चैनल के माध्यम से, ए भाई साहब थोड़ा सा सब्र कर जाओ यार, मुझे मालूम है बहुत बोल के जानते हो आप, सब्र कर जाओ थोड़ा सा। सबसे पहले तो हम आपके चैनल के माध्यम से बीजेपी की जो सहयोगी सरकार की मुख्यमंत्री मोहतरमा महबूबा मुफ्ती साहिबा हैं, उनको एक जवाब देना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से। जो चार दिन पहले उन्होंने कहा था कि अगर ऐसे हालात रहे अगर ऐसे हालात रहे तो कोई तिरंगा उठाने वाला नहीं होगा। मैं आपके चैनल के माध्यम से उनसे कहना चाहता हूं कि हिंदुस्तान का तिरंगा हुर्रियत के कंधों का मोहताज नहीं है,
क्या बात है,
ये हम उनको बताना चाहते हैं। और उठाने वालों की उस वक्त जरूरत पड़ेगी जब तिरंगा भारत के लोग झुकने देंगे।
क्या बात है।
हम झुकने नहीं देंगे तिरंगा। अब जहां तक सवाल है पत्थरबाजों का, तो जिन्होंने कहा है कि पत्थरबाज मासूम है, वो कितने बड़े मासूम है तो दुनिया जानती है कि फारूक अब्दुल्ला साहब कितने बड़े मासूम हैं। इतने बड़े मासूम हैं कि पिछले बार नवंबर में आकर के इसी दिल्ली की धरती पर कह के चले गए थे कि अप्रैल में फिर दंगा होगा। हुकूमत ने अब तक गलेवान पे हाथ क्यों नहीं डाला? तो अप्रैल से ही दंगा हो रहा है, इसका मतलब है कि फारूक को पता है कि कब दंगा होना है। तो क्यों पार्लियामेंट में बैठा करके उसको दाल रोटी खिला रहे हो भाई? क्यों निकाल के बाहर नहीं कर रहे हो? और जहां तक हुर्रियत का सवाल है, मैं एक बात जानना चाहता हूं, इतना बड़ा मजमा है, ये सब कहेंगे कि हुर्रियत के लोग आतंकवादी हैं, बोलो हैं कि नहीं है? और जो लोग हुर्रियत का समर्थन करें वो आतंकवादी हैं कि नहीं? तो बीजेपी हुर्रियत का समर्थन कर रही है, अब बताओ, अब बताओ ना,
बेबुनियाद बात करते हैं अंसार रजा साहब।
मैं मैं आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ, मैं
अंसार रजा साहब हमेशा बेबुनियाद बात करते हैं। देखिए, जब महबूबा ने ये बात कहा कि कंधे कंधे मैं मैं आप नहीं, आप चले नहीं तो हम मैं चला जाता हूं अगर ये इस तरह की बात कर रहे हैं तो।
नहीं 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 अरे
क्या बात कर रहे हैं ये? या तो बात सुने, या तो बात सुने, ये ये बात सुने, जवाब लेने, गलत बात करते हैं ये।
नहीं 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 बात पूरी हो जाए। नहीं नहीं बात पूरी ले ले, बात पूरी।
हाँ, पूरी बात समझ सुनिए पहले, पूरी बात।
नहीं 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 कैसे चले जाए, कैसी बात चले कैसे?
हाँ, चले जाए, कहने के लिए इनके पास रहती नहीं है बात, चले जाए।
नहीं सुनने वाले बिल्कुल नहीं।
नहीं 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 अरे नहीं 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 नहीं
बात जब तक पूरी नहीं हो,
बात करने की तमीज नहीं है, उल्टी बात करते हैं।
नहीं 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 यासिर यासिर जिलानी जिलानी यासिर जिलानी साहब, यासिर जिलानी साहब, धैर्य धैर्य धैर्य।
ये अल्फाज सुनने के लिए आए।
मैं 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 पहले इनकी बात पूरी बात पूरी बात हो जाए, जब बताइए बताइए।
मैं ये कह रहा था कि जब हम हुर्रियत के लोगों को दहशतगर्द मानते हैं, हुर्रियत के लोगों को सपोर्ट कौन कर रहा है?
हाँ
P D P, P D P support. हमने हिंदुस्तान के किसी भी, कश्मीर के कुछ इलाके के अलावा, मैम एक मिनट सुन सुन लीजिए, हमने कभी अफजल गुरु को,
कोई भी कर रहा है, भारतीय जनता पार्टी और बीजेपी का होम मिनिस्टर का, प्रधानमंत्री का स्टैंड एक है, एक स्टैंड है कि किसी तरह का कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा, कोई
एजेंडा ऑफ अलायंस में क्यों लिखा है आपने कि हुर्रियत से बातचीत होगी? एजेंडा ऑफ अलायंस में क्यों लिखा है आपने?
आप एक बात बताओ मुझे, हिंदुस्तान में पाकिस्तान से अगर कोई बात होती है, हुर्रियत कौन? मैं खामखा, हुर्रियत कौन है बीच में भी वो बोलने वाली? भाई
अब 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 आप बोलेंगे, आप बोलेंगे आप जी।
देखिए, मैं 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 महबूबा महबूबा ने जब ये बात कहा कि कंधे भी कंधा भी नहीं मिलेगा तिरंगा को, तो हमने उसकी बात को खंडन किया और कंधा हमने उन्हीं के अबू दुजाना को मार के, अबू दुजाना को मार के हमने कल कंधा उन्हीं का कंधा उनका इस्तेमाल करवाया।
अरुण अरुण पीछे, अरुण अरुण अरुण
अबू दुजाना मारा है और अगर नहीं सुधरेंगे तो रोजाना मारेंगे हम उनके इस तरह के लोगों को। पत्थरबाजी, देखिए पत्थरबाजी को कोई समर्थन नहीं करता है। और मैं जो जो भी देखिए इस तरह के पत्थरबाजों को हम लोग कभी भी किसी तरह का सपोर्ट नहीं करें और हमेशा हमने खंडन किया है।
जी जी
आपके चैनल के माध्यम से भी कई बार खंडन कर चुके हैं। आप सच्चाई बताएं, आप हुर्रियत को बीजेपी से कैसे जोड़ सकते हैं? हुर्रियत और बीजेपी का क्या लेना देना है? एक सरकार, ये ये देखिए भारतीय जनता पार्टी की संस्कार के संस्कार है, ये संस्कृति है, ये आस्था है हिंदुस्तान का कि हमने वहां पे सरकार इसलिए बनाने दिया, सरकार इसलिए बनाने दिया कि वहां पे शांति स्थापित हो, शांति स्थापित हो, शांति का माहौल बने।
जी अब जी अरुण अरुण जी, of course of course I am coming. Arun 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 ji, मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं जी।
मैं ये मौलवी साहब की बात का खंडन करते हुए, इन्होंने बहुत बुरी बात की है कि तिरंगे को कंधा नहीं मिलेगा। ये भूल जाते हैं वो भाजपा
नहीं नहीं इन्होंने कहा इन्होंने कहा कि हम हम हैं हम हैं हम हैं।
कहीं नहीं है, हुर्रियत हो या कोई भी हो, अगर तिरंगे की बात आती है तो विपरीत परिस्थितियों में लाल चौक पर तिरंगा किसने फहराया था?
लाल चौक पे तिरंगा कौन लेके गया था? हमारे पार्टी बी जे पी के लोग लेके गए थे, मुरली मनोहर जोशी लेके गए थे। लाल किले पे तिरंगा फहरता है, ऐसा ही लाल चौक पे तिरंगा विपरीत परिस्थितियों में। और रही बात ये जो फारूक अब्दुल्ला जी कह रहे हैं, नहीं नहीं फारूक अब्दुल्ला जी कह रहे हैं कि ये पत्थरबाज मासूम है, मैं यहाँ इस चैनल के माध्यम से ऐसी बात कहने वाले को उग्रवादी कहता हूं कि फारूक अब्दुल्ला उग्रवादी है।
मैं आ रहा मैं मैं आ रहा आ रहा हूँ हाँ हाँ है, बहुत बढ़िया, बाल भी तुम्हारे लग रहे हैं आज, गजब।
बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया कहा,
कौन सा कट है ये?
पता नहीं जी
आ, जी जी मैं आया मैं आया मैं आया जी, मैं आ रहा। राजन जी रुके, आप चुप रह जी जी जी
सर मैं रायबरेली सिटी से बिलोंग करता हूँ, ठीक है।
जी जी। जनता
रायबरेली में मेरे फैमिली और मेरे परिवार सब लोग कांग्रेस, सब रायबरेली।
सवाल पूछिए। रायबरेली मैं समझ गया,
मैं पूनावाला जी से पूछना चाहता हूँ,
पूना वाला साहब से पूछना चाहते हैं सवाल। जी
मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, अगर सत्तर साल रायबरेली में कांग्रेस ने राज किया तो मुझे हम जैसे लोगों को यहाँ पे आके नौकरी करने की जरूरत क्यों पड़ रही है?
सवाल सवाल
और दूसरी बात, वहाँ पर रो, रोड सड़क कुछ।
मैं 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 जनता के मुद्दे पे जनता के मुद्दे पे सवाल रख लूंगा, लेकिन अभी अभी बात कश्मीर पर, कश्मीर के पत्थरबाजों पे बात, कश्मीर के पत्थर, मैं मैं अभी कहीं नहीं, पुनून कश्मीर, पुनून कश्मीर का, पुनून पुनून कश्मीर, पुनून पुनून कश्मीर का सवाल हक। जी जी हक साहब,
देखिए, अगर आप देश के किसी भी सत्ता, किसी भी राज्य के प्रशासन के खिलाफ नाराज हैं और कुछ हिंसा पे उतर आते हैं और उनकी तुलना आप देश के दुश्मनों के, जो देश के दुश्मन हैं, जो कि देश के टुकड़े टुकड़े करने वाले लोग हैं, जिनकी वो मानसिकता है, उनकी तुलना आपस में करें तो ये सोच बिल्कुल गलत है। यहाँ पे ये बताया गया अभी कुछ देर पहले कि एक एक दोहा बताया, एक गाने की लाइन बताई गई कि मैं करूं तो तुम करो तो रासलीला, मैं करूं तो करेक्टर ढीला। तो मैं उन लोगों से ये पूछना चाहता हूं कि जब वो मुफ्ती मोहम्मद सईद के साथ में रासलीला कर रहे थे तो तब किसी का करेक्टर ढीला नहीं था क्या?
क्या बात है भाई, वाह।
जब वो आप मेरे के उनसे ये पूछना चाहता हूं कि आप हमें बताइए, जब आप वो रासलीला खेल रहे थे उस टाइम पे पी डी पी, महबूबा मुफ्ती, मुफ्ती सईद की जो सोच थी, क्या उसमें आज कोई बदलाव है? कोई बदलाव नहीं है। बी जे पी और पी डी पी की शायद मॉरली गलत थी सरकार, लेकिन ये कहे कि ये इन्होंने ये करा, इन्होंने ये इनकी वजह से हो रहा है, ये भी कहना बिल्कुल गलत है, क्योंकि कांग्रेस भी उतनी ही जिम्मेवार है, उन्होंने भी पी डी पी के साथ में उनकी सोच के साथ में लेके शासन कराया जम्मू एंड कश्मीर में।
जी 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 मैं आ रहा मैं आ रहा पूना वाला आ रहा हूँ।
मैं मैं प्रतीक जी, मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर जो लोग पत्थरबाजों को मासूम और उनको बोल रहे हैं कि वो लोग बेचारे हैं, मैं उनको बता दूं कि अभी इस देश में कश्मीर में मेजर गोगोई जिंदा हैं और एक नहीं ऐसे सौ मेजर गोगोई हैं, और आगे नहीं आगे पीछे बांध के घुमाएंगे, आगे पीछे बांध के घुमाएंगे और ठोक डालेंगे। सुनिए, बुरहान हो या दुजाना, रोज ठोकेंगे रोजाना।
ठोकेंगे रोजाना, बुरहान हो या अबू दोजाना, ऐसा करेंगे तो ठोकेंगे रोजाना। डन, ठोकेंगे। जो भी जो हुर्रियत हो या जो ऐसे लोगों का समर्थन करते हैं, ना सिर्फ मेजर गोगोई, हिंदुस्तान का सवा सौ करोड़ देशवासी खड़े उनके लिए।
क्या नाम है आपका? आपका नाम?
आशीष सिंह
आशीष सिंह। लाल चौक पे बात कह सकते हैं वाली?
बिल्कुल कह सकता हूं, जब मैं उस भारतीय जनता पार्टी का समर्थक हूं।
मैं आया मैं आया मैं आया मैं मैं आपका मैं आपका परिचय जानने वाला था, मैं आपका परिचय जानना चाहता था। जी जी, आप शहजाद आ रहा हूँ, शहजाद आ रहा हूँ, आ रहा हूँ जी, एक मिनट, हाँ हाँ एक एक मिनट, एक मिनट, क्या नाराज ना हो, नाराज ना हो, हाँ बताइए क्या?
इनका कोई बात सुनने वाला नहीं है इनका।
किनका? शहजाद पूनावाला का?
हाँ बिल्कुल हंड्रेड परसेंट।
क्या? अरे ऐसा ऐसा कैसे कह रहे
क्यों क्यों आतंकवादी मारा जा रहा है, उसको क्यों डिबेट में ला रहे हो? उसको मारूंगा मारूंगा।
हैं? थोड़ी ना, अरे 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 बेकार वाली बात करते हैं आप, अरे ऐसी अजीब बात नहीं है। जी शहजाद बोलिए,
गोगोई साहब का जिक्र हुआ, हमको गोगोई साहब पे बहुत फख्र है, पर भाजपा और पीडीपी की सरकार ने गोगोई साहब पे केस किया और जो पत्थरबाज है उनको कॉम्पनसेशन और बुरहान वानी को कॉम्पनसेशन इन्होंने दिया। तो इनसे पूछिए कि क्यों किया, पूछे क्यों किया, पूछे क्यों किया। स्टेट ह्यूमन राइट कमीशन जो भाजपा और पीडीपी की सरकार के तहत है, और ये बोलते हैं खंडन करूंगा। अरे खंडन क्यों करते हैं आप? तो अलग है ना, आप सरकार छोड़ दीजिए, आप सरकार छोड़ते क्यों नहीं है?
कांग्रेस के स्पोक्स पर्सन गुमराह करते हैं, ये प्लानिंग करके आते हैं, झूठ बोलने की प्लानिंग करके आते हैं। आपको राज राजनाथ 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 जी देश के होम मिनिस्टर का कहना है कि एक साल में कश्मीर को ट्रांसफॉर्म बदल के रख देंगे, बदल के रख देंगे।
क्यों सोच रहे हैं इस बात पे? आपको क्यों सो, इतना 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 सोचने की क्या बात? वो कह रही है एक साल के अंदर कश्मीर बदल देंगे,
ये हिले हुए हैं, ये
ये हिले हुए हैं।
कश्मीर का जहां तक सवाल है प्रतीक जी, कश्मीर बदलेगा और हमारे देश की जनता बदलेगी, हमारे देश की सरकार बदलेगी, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं।
बहुत अच्छी बात,
मतभेद हो सकता है वोटिंग। देखिए, मैं किसी सियासी पार्टी से नहीं हूं, मुझे कश्मीर के मामले में अपने गृह मंत्री पर पूरा भरोसा है। मैं पूरे भरोसे के साथ इस बात को कहता हूं कि मुझे अपने, इसलिए नहीं कि वो बीजेपी के हैं, नहीं, इसलिए कि होम मिनिस्टर पहला भारत का होम मिनिस्टर है कि ऐसे हालात में भी कश्मीर जाकर के वहां के लोगों से बात कर रहे हैं वो, इसलिए। दूसरी बात, मैं एक बात और आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूं कि ये पत्थरबाजी बंद हो सकती है अगर मोदी सरकार तक हमारी बात पहुंच जाए तो, और ये मोहतरमा है, ये पहुंचा सकती हैं।
बताइए
बताइए।
वहां वहां झगड़ा सिर्फ इस बात कर है कि बीजेपी आखिर दाखिल क्यों हो गई कश्मीर में।
बताइए।
अरे वो भी तो हिंदुस्तान की है, वो भी तो।
हाँ
आज नहीं, बीजेपी के प्रवक्ता को दीजिए।
हाँ
हाँ, इनका कश्मीर है, इनका कश्मीर है, इनका कश्मीर है, इनका कश्मीर है कि इनका कश्मीर है, इंडिया का कश्मीर है।
हाँ, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हाँ एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हाँ जी जी जी, हाँ
मैं एक जवाब देना चाहूंगा। नहीं नहीं, आपको चैलेंज करें, उसका जवाब मैं देता हूँ।
अरे भाई मुझे बात तो कर,
तीस जुलाई को पंद्रह दिन कश्मीर में बिता के आया हूँ, परिवार सहित हो के हम।
अरे हम भी रह के आए भाई साहब, अकेले आप ही रह के नहीं।
आप कैसे दावा करते हैं कि कश्मीर जाके दिखाइए? कश्मीर तो हम विपरीत परिस्थितियों में गए, कश्मीर में हमने झंडा फहराया है।
अरुण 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 अरुण,
आपने क्या किया है? आप कहते हैं बीजेपी को अलग कर दीजिए।
नहीं नहीं अरुण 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 नहीं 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 कहा, ये नहीं कहा, ये नहीं कहा जी।
अभी आपने क्या कहा?
अरे सुन लिया करो मेरे भाई, पहले कानों की सफाई करवाओ, बाद में हमारी बात समझो।
हाँ हाँ,
आपकी सफाई करनी पड़ेगी।
हमारी नहीं सफाई कर,
नहीं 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 अरुण नहीं नहीं अरुण नहीं अरुण नहीं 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 अरुण नहीं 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 नहीं, this is not the way ना, नहीं नहीं Arun, this is not the way, Arun Arun this is not the way जी।
नहीं कौन है ये? नहीं ये है कौन ये? नहीं कौन है ये आदमी?
नहीं नहीं आप बोलिए, आप बोलिए, मुद्दे पे आइए।
नहीं नहीं, उन्होंने सुना नहीं,
क्या सफाई करना पड़ेगी भाई?
नहीं अरे कुछ नहीं कुछ नहीं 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 कुछ नहीं, this is not the way Arun, नहीं
नहीं क्या सफाई करना पड़ेगी? आप धमकी दे रहे हैं क्या?
इन्होंने ये
कुछ नहीं, अरे अरुण नहीं नहीं अंसर,
धमकी दे रहे हैं क्या?
नहीं, आप कैसे कह रहे हैं?
अरे अरुण अरुण कैसे कह रहे हैं आप? नहीं
नहीं, एक मिनट,
नहीं आप धमकी दे रहे हैं क्या?
नहीं जी,
क्लियर करती हूँ, मैं क्लियर करती हूँ। देखिए, मैं सबको, मैं मैं आपकी बात
अरुण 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 क्या कर रहे हैं आप?
नहीं, देखिए उन्होंने ये नहीं कहा है, उन्होंने ये कहा है, मैं बीजेपी की तरफ से कह रही हूँ, उन्होंने हमारे गृह मंत्री, जो देश के गृह मंत्री हैं, कोई भारतीय जनता पार्टी के गृह मंत्री नहीं है, उनकी प्रशंसा करते हुए कहा है कि उन लोगों की तकलीफ ये है, वहां पे जो अलगाववादी हैं, जो आतंकवादी हैं, जिनकी घटिया सोच है, वो लोग बच्चों को गुमराह करके, बरगला के, उन्हें पैसे देके, जो पाकिस्तान फंडेड है, हमें तो वो पाकिस्तान के दो लोग, उनके सिर चाहिए, वो पाकिस्तान के सैयद, तब जाके ये।
हाँ ये अंसार रजा ये बोले, हाँ अंसार रजा साहब की प्रशंसा होनी चाहिए, हाँ ये बात बोल रहे थे, सोच है बरगला रहे हैं। मुझे मालूम है कुछ बोलना होगा, ब्रेक का टाइम है मेरा, बिल्कुल ब्रेक।
एक ही लाइन, एजेंडा ऑफ अलायंस में इन्होंने हुर्रियत के साथ बातचीत की बात क्यों की है, इनको पूछिए।
आ, यही सारे मुद्दे, वक्त थोड़ा सा ब्रेक का, ब्रेक के बाद हम फिर हाजिर होते हैं, आप बने रहिए हमारे साथ।
आखिर इसका समाधान क्या है इन पत्थरबाजों की नजर में? आखिर देश का जवान क्या है, जवान क्या है,
आ, शाम ढलने को और कनॉट प्लेस पे मौजूद, और आज का मुद्दा ये कि क्या कश्मीर के पत्थरबाज मासूम है, इसी मुद्दे पे बातचीत करते हुए हम गेस्ट की तरफ रुख करें। ऑफकोर्स यासिर मैं आपके पास आना चाहूंगा और अंसार रजा साहब मैं आपके पास भी आऊंगा, लेकिन सवाल यह कि जनता कुछ कहना चाह रही थी, मैं जनता से कहाँ गए हैं आप?
मैं बिहार का हूँ।
हाँ जी बोलिए।
मैं ये जान जानना चाहता हूँ कि जो कश्मीर में जो पत्थरबाज करते हैं उसके लिए कानून नहीं है?
हाँ है क्यों नहीं?
कानून होना चाहिए।
हाँ हाँ
जिस तरह अमृतसर में जो हमारे मंदिर थे, ये स्वर्ण मंदिर, उसमें खालिस्तान उग्रवादी पैदा हुए थे, उनको इंदिरा गांधी ने शांत किया था, उसी तरह ये जो है मोदी जी शांत करें वहाँ का लोगों को।
हाँ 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 पत्थरबाजों को
जी हाँ, पत्थरबाजों के।
जी माता की जय।
हम जम्मू जे एंड के से रहने वाले हैं सर, लेकिन यहाँ की मीडिया को और यहाँ के जितने भी सर नेता बैठे हैं यहाँ के, इनको किसी को भी ग्राउंड की रियलिटी पता नहीं है कि वहाँ पे एक्चुअली हो क्या रहा है।
हाँ।
सर पहली बात तो ये, अगर कुछ भी मिलिटेंसी मारी जाते हैं वहाँ पे, तो जितनी भी विपक्ष जो भी जो भी पार्टी हैं सबको एक स्टैंड लेना चाहिए वहाँ पे कि मुझ एक मिलिटेंट मारा गया, कोई कहता है मुस्लिम मारा गया। बाकी अब बात रही कि पी डी पी और बी जे पी की कोलैबोरेशन की बात, वहाँ पे जम्मू के जम्मू के लोगों ने उनका फुल मैंडेट के साथ बी जे पी को लाया और कश्मीर ने पी डी पी को लाया। ये और बात है। और बात कहता है कि आज की देर कल की स्टेटमेंट हमारे महबूबा मुफ्ती सी एम थी, उनकी कोई तिरंगा नहीं लहराएगा। और बात रही तिरंगा, तो जम्मू उनके साथ पूरा स्टेट खड़ा है तिरंगा लहराने के लिए। सर बात सर गगन खजूरिया जी सर, बिल्कुल।
आ, क्या बात है, क्या नाम है आपका? गगन खजूरिया, आप जम्मू से हैं? जी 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 जी।
जी, एक अभी भाई ने बोला था कि जो हुर्रियत का समर्थन कर रहे हैं वो उग्रवादी हैं, लेकिन नहीं नहीं उधर भाई ने किसी ने बोला था, उन्होंने बोला था जो हुर्रियत का समर्थन कर रहे हैं वो उग्रवादी हैं, लेकिन जिनकी हुर्रियत के साथ गठबंधन में सरकार है वो कौन है फिर?
अंसार रजा साहब ने कहा था ये बात। जी जी। हाँ, जो हुर्रियत के साथ जिनकी गठबंधन में सरकार है वो कौन है सिर्फ ये सवाल इन्होंने पूछा।
वो कौन है फिर?
जी ऑफ कोर्स।
इसका जवाब मैं देना चाहूंगा।
हाँ
यहाँ बहुत बार ये प्रश्न उठा कि बी जे पी पी डी पी से सरकार क्यों नहीं हटा लेती, अपना अलग क्यों क्यों हो जाए।
हाँ,
ये सिर्फ बी जे पी का जो मैंडेट है सिर्फ श्रीनगर के लोगों का तो नहीं है, ये जम्मू के लोगों का भी है, डोडा के लोगों का भी है, लद्दाख के लोगों का भी है। अगर ये बी जे पी हटा लेती है तो क्या कांग्रेस आ जाएगी और बेड़ा गर्क का सवा बेड़ा गर्क हो जाएगा।
ये आप समझते हैं ऐसा?
आज जी बिल्कुल समझते हैं।
हाँ, तो आप समझते हैं जी।
आज बी जे पी ने बहुत अच्छा कर रखा है, सेपरेटिस्ट पे लगाम खसी है।
हाँ,
जिंदगी में पहली बार सेपरेटिस्ट के छापे पड़े हैं, उनकी इलीगल फंडिंग पे छापे पड़ी है। आज से पहले किसी की हिम्मत थी ये सब करने की?
पनून कश्मीर के पनून कश्मीर के हक साहब खड़े, मैं उनके पास आना चाहूंगा, वे अपनी बात रखना चाहेंगे क्योंकि जम्मू का भी एक बंदे ने बात रखी है। मैं आपसे जानना चाहता हूं पनून कश्मीर के प्रवक्ता के तौर पर। जी,
देखिए, जो अभी पिछले तीन चार महीनों में बी जे पी सरकार, पी डी पी सरकार का कितना हाथ है उसमें ये हम नहीं कह सकते कि, लेकिन जो केंद्र सरकार ने कश्मीर में जितने भी कदम उठाए हैं पिछले तीन महीनों में, हम समझ हम समझते हैं कि कश्मीर में पिछले सत्ताईस सालों में जब से आतंकवाद शुरू हुआ है, इतने ठोस कदम, इतने बिल्कुल सोचे समझे कदम आज तक किसी सरकार ने नहीं उठाए वहां पे।
आपको लगता है कि पिछले सत्ताईस सालों में जो कदम नहीं उठाए गए वो पिछले तीन सालों में केंद्र सरकार ने उठाए, महीनों में?
पिछले पिछले तीन चार महीनों में, सत्ताईस महीने तो ये भी सो रहे थे।
जी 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 जी।
बहुत प्रमुख बात, आज आपकी डिबेट जो है वो पत्थरबाजों पे है। अगर हम देखें तो मुझे बहुत ही दुख होता है उनकी सोच पे, अब्दुल्ला जी जिन्होंने ये कहा। आज इतना महत्वपूर्ण प्रश्न है कि इन पत्थरबाजों के पत्थर मारने से छियानवे लोगों की मौत हुई, पांच लोग अंधे हुए, नौ सौ से ऊपर लोगों ने अपने एक आंख का विजन खोया, साढ़े बारह हजार लोग जख्मी हुए, जिनको ये पत्थरबाजों से, तो नहीं नहीं सुनिए सुनिए नहीं सुनिए सुनिए उसमें उसमें क्या है, अगर पत्थरबाज है, सुरक्षाकर्मी भी मारे गए हैं, उसमें कश्मीर के कश्मीरी, चाहे वो हिंदू हो चाहे वो मुसलमान हो, हिंदुस्तानी है, वो भी मारी गए हैं।
ये ये पत्थरबाजों से पत्थर, लेकिन ये उल्टा आंकड़ा भी है, वो ये कहते हैं कि बच्चा लड़का मारा जाता है। कश्मीरियत, कश्मीरियत में हाँ हट हुई है।
कश्मीरियत कश्मीरियत कश्मीर हर्ट हुई है, वो हर्ट नहीं होनी चाहिए, वो जिंदा रहनी चाहिए, हिंदुस्तान जिंदा रहना चाहिए, कश्मीर मस्तिष्क सवाल पूरी तरह से रहना चाहिए।
ये ये सवाल ये है कि ये सब होगा कैसे, यही सबसे बड़ा सवाल। मैं आ रहा हूं आपके पास। जी
प्रतीक जी, मुझे सिर्फ मैं सिर्फ इतना पूछना चाहता हूँ, नोटबंदी के बाद तो पत्थरबाजी बंद होने वाली थी ना, बढ़ कैसे गई?
बीजेपी की ठोस नीतियों से
सर्जिकल स्ट्राइक के बाद बीस आतंकवादी हमले कैसे हो गए? अगर सत्ताईस साल में सबसे बेहतरीन सिचुएशन है, पहली बार साठ साल में चुनाव रद्द करना पड़ा अनंतनाग का, जो कभी नहीं हुआ। तो मैं पूछना चाहता हूं कि कश्मीर को किस खड्डे में ये लोग ले जा रहे हैं? और पाकिस्तान पाकिस्तान जो समर्थन करता है, माफ कीजिएगा, मनमोहन सिंह कभी वहां पे नवाज शरीफ की मां के आशीर्वाद लेने नहीं गए, कौन गया और उसका बदला क्या मिला? और पठानकोट में हमले के बाद I S I को वहां पे ले गए आप लोग। तो मैं
जी
सिचुएशन को बस शांत रखो,
आपसे पूछना चाहता हूँ,
कब रद्द हुआ इनको नहीं मालूम, चुनाव कब रद्द हुआ इन्हें इन्हें मालूम है। मुझे मुझे हैरान मुझे मुझे बहुत हैरानी होती है।
बैठे बैठे बैठिए, आप बैठिए, आप बैठिए।
अच्छा, और ये बात करते हैं पत्थरबाजों का, इन्होंने हमेशा से एक ऐसा माहौल कश्मीर में क्रिएट करने की कोशिश करी है। अब इन्हें बेचैनी क्यों है? क्योंकि वहां पे पत्थरबाजी कम हुई है। ये अभी कह रहे कि पत्थरबाजी बढ़ी है डिमोने नोटबंदी के बाद। आप बताइए कब पत्थरबाजी बिल्कुल कम हो गई है? हम चाहते हैं कि कश्मीर में शांति स्थापित हो। अभी हमारी बीजेपी के प्रवक्ता ने कहा कि आप आपने उनकी बातों को समझने की कोशिश कीजिए कि वो कह रहे हैं कि हर तरह से वहां पे भारत के साथ हो वहां के लोग, वहां का वहां का विकास हो।
इंफ्रास्ट्रक्चर हो, स्कूल हो,
आप देख रहे हैं जब सेना की भर्ती हो रही है तो जो उनमें जुनून है लड़कों में, जहां कभी दस आदमी नहीं पहुंचते थे, बीस बीस हजार लोग आज के डेट में पहुंच रहे। ये भारतीय जनता पार्टी जो मौजूदा सेंट्रल में सरकार है उसकी then है। तो आप आप शांति बनाने के लिए हमारे साथ क्यों नहीं आते? आप हमेशा जब भी कोई इस तरह की बात आती है तो आप अड़ंगा लगाते हो। आप जाके कभी कश्मीर के एम्बेसडर से मुलाकात कर लेते हैं इनके नेता, कभी वहां के अलगाववादी नेताओं से आए अलगा, हाँ चाइना के, अरे यार स्लिप ऑफ टंग है, स्लिप ऑफ टंग है मेरे भाई, स्लिप ऑफ टंग है।
चाइना चाइना के चाइना के चाइना चाइना के चाइना चाइना के सिर्फ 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 नथिंग।
नहीं बट मणिशंकर अय्यर तो जाते हैं ना, बट मणिशंकर अय्यर तो जाते हैं, मणिशंकर अय्यर देखिए क्या है,
अरे मणिशंकर अय्यर पाकिस्तान चले जाते हैं, हाँ, अरे स्लिप ऑफ टंग है मेरे भाई।
भारत माता की जय, भारत माता की जय, भारत भारत माता।
देखो कश्मीर का एम्बेसडर बोल के इन्होंने तय कर दिया कि कश्मीर अलग मुल्क मानते हैं ये लोग,
Shahzad Shahzad don't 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 make it Kashmir, Shahzad Shahzad don't make it issue.
ये बेवकूफ वाली बात करते हैं, ये इतने बात इनको समझ में नहीं आती है। ये स्लिप ऑफ टंग है, इतना इतनी बुद्धि नहीं है आपको।
फोबिया,
देखिए ऐसा है,
बीजेपी फोबिया,
कश्मीर में जितने लोग ये पत्थर मार रहे हैं ये फालतू नहीं, इनको पैसे दिए जा रहे हैं,
जनता को है।
बिल्कुल।
सवाल सवाल ये है, पीछे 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 संजय जब पीछे लगाइए। हाँ जी हाँ जी,
इनको पैसे दिए जा रहे हैं। और कश्मीर में जो भी बीमार होता है वो आता हमारे दिल्ली में है इलाज करवाने के लिए। अरे भाई, जो पैसा तुम पत्थरबाजों को या आतंकवादियों को बांट रहे हो, उसी पैसे से तो अस्पताल बन सकता है वहां।
वो काम क्यों नहीं कर रहे हो?
तो पाकिस्तान के जो दो सिर मैंने कहे ना, दो सिर हाफिज सईद का और उनका सैयद सलाउद्दीन का, ये दो सिर आने होंगे जो पीछे से फंडिंग कर रहे हैं और इन बच्चों को गुमराह करने का काम कर रहे हैं।
जो पाकिस्तान, देखिए हाफिज सईद का सर, आरती जी सुन लीजिए, आरती जी सुन लीजिए, आरती जी सुन लीजिए, हाफिज सईद का सर और सलाहुद्दीन का सर सेना लाए या ना लाए, हिंदुस्तानी मुसलमान जरूर लेकर के आएगा, ये गारंटी से मैं कह सकता
है?
बहुत बढ़िया,
बहुत बढ़िया ना। क्या नाम हो गया आपका?
मैं अनिल कुमार भट्ट।
अनिल कुमार भट्ट, आप कश्मीरी हैं? नहीं, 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 बोले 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 कि हिंदुस्तान का मुसलमान लेके आएगा, कैसे?
बिल्कुल, हम एक बार
क्यों?
क्यों
नहीं,
ये तुष्टिकरण है।
हमारा सुरक्षा कर्मी लाएगा,
हिंदुस्तानी लेके आएगा, हिंदुस्तान का हर आदमी लेके आएगा, कोई मुसलमान और हिंदू लेके नहीं आएगा। जो एक सौ छब्बीस करोड़ लोग हैं वो लेके आएंगे।
ये गलत स्टेट है।
इनका स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है।
एक सौ तीस करोड़ देश की
हिंदुस्तानी कोई मुसलमान और हिंदू लेके नहीं आएगा।
आप जरा इन, आप फिर जो आर एस एस हिंदू राष्ट्र बनाने की बात कर रही है उसका क्या होगा?
जनता
तुष्टिकरण हो गया, तुष्टिकरण हो गया।
वो तुष्टिकरण नहीं है। मतलब इनको, जिन लोगों को ये लगता है कि अगर मुसलमान अच्छा काम कर जाएगा तो आर एस एस हजम नहीं कर पाती है। हमारे कहने का, हम एक बार नहीं, हम पचास बार कह चुके हैं कि पाकिस्तान अगर बर्बाद होगा तो उसका सबसे बड़ा शहर हिंदुस्तान के किसी मुसलमान के सर पे बंधेगा।
ए पी जे अब्दुल कलाम किसकी then थे?
सवाल सवाल उन्होंने इतना दिया, लेकिन जनता, हाँ हाँ बोलो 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 बोलो,
हमारी then थे।
एक बात हम, अरे सुनो तो, बोलने दो।
हाँ बोलो जल्दी बोलो, हाँ हाँ
मैं कह रहा हूँ सत्तर साल का फोड़ा नासूर बना रखी थी कांग्रेस ने, उसको मोदी ने फोड़ दिया, सूखने में टाइम लगेगा थोड़ा सा।
हाँ, ये
सर कोई भी ला सकते हैं।
क्या बात है। मैं आज अभी बस जनता के बीच में इतना, लेकिन भैया जी कल फिर किसी मुद्दे के साथ कहीं फुटपाथ पर जरूर नजर आएंगे।